नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं अघोष और सघोष क्या होते हैं। अक्सर पेपर में प्रश्न आ जाते हैं कि बताइए दिए गए विकल्पों में से कौन सा हमारा अघोष है और कौन सा सघोष है या घोष है, ऐसे प्रश्न आते हैं। तो इस वीडियो में देखिए, यहाँ पर देखिए का वर्ग में, का वर्ग में आपके पता होगा का, खा, गा, घा, अंगा ये आते हैं। तो देखिए अघोष में आपको पहला जो होगा अक्षर, ठीक है ना, पहला वर्ण मान लीजिए और ये दूसरा, यही दोनों आपके क्या हो जाएंगे, अघोष में आएंगे। बाकी जो बचेंगे वो हमारे सघोष या इसी को आप घोष भी कह सकते हैं। तो इस तरीके से आपका क्लियर हो जाएगा। और अगर हम चा वर्ग की बात करते हैं तो यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी यूज होगा, पहला और दूसरा, और बाकी जो तीन बचेंगे तीन चार पाँच वो हमारा सघोष में होगा। टा वर्ग में भी पहला दूसरा होगा, बाकी जो तीन हमारे होंगे सघोष में होगा। और ता वर्ग में भी हमारे स्टार्टिंग के दो और बाकी तीन ये, इस तरीके से आपका ये पा वर्ग तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखिए जो हमारे सा होते हैं, सा, ठीक है ना, तीन सा होते हैं, ये वाला आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ये शक्कर वाला है, सरौता वाला, सीट खटकोड़ वाला। तो इसमें जितने भी हमारे तीनों के तीनों जो सा हैं वो सब के सब हमारे अघोष में आते हैं। और यहाँ पर जो ये स्वर लिखे हुए ये क्या है हमारे, सब के सब क्या है, स्वर हैं। <clears throat> तो जितने भी हमारे स्वर होते हैं सब के सब हमारे सघोष में आते हैं या घोष में आते हैं, दोनों आप कह सकते हैं। और इसमें साथ में साथ अंतस्थ व्यंजन भी आपके आते हैं, अंतस्थ व्यंजन चार होते हैं, या रा ला वा, ठीक है, इस तरीके से। और हा भी आता है साथ में, ये भी याद रखिएगा, हा भी आपका सघोष में आता है ना कि अघोष में आता है। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं ट्रिक के माध्यम से, तो आपके एग्जाम में गलत नहीं होगा। अब हम बात करने वाले हैं अल्प प्राण महाप्राण, इससे भी प्रश्न बनते हैं कि दिए गए बताइए इसमें अल्प प्राण कौन सा है, महाप्राण कौन सा है। तो देखिए का वर्ग की अगर हम बात करते हैं तो का वर्ग में आपके का खा, का के बाद गा लिखा गया है, फिर घा और फिर अंगा। आप ध्यान दीजिएगा एक अक्षर इसके बीच में छोड़ दिया गया है, फिर इसके बाद छोड़ दिया गया है, यानी ये वन थ्री फाइव का कॉन्सेप्ट है। वन थ्री फाइव यानी पहला लेना है, इसका एक छोड़ के फिर एक, फिर एक छोड़ छोड़ के लेना है, तो वन थ्री फाइव ये हो गया। बाकी जो बचेंगे टू और फोर ये हमारे आते हैं महाप्राण में। इसी प्रकार चा वर्ग में, टा वर्ग में, ता वर्ग में, पा वर्ग। पा वर्ग तक पूरा कॉन्सेप्ट हमारा क्या रहेगा, सेम रहने वाला है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जो भी हमारे अंतस्थ व्यंजन होते हैं यारा लावा चार होते हैं, ये सब के सब हमारे किस में आते हैं, अल्प प्राण में आते हैं। और अगर हम बात करते हैं उसमें व्यंजन जो हमारे चार प्रकार के हैं, ये सा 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 और हा, ठीक है ना, ये जो है उसमें व्यंजन हमारे किस में आते हैं, महाप्राण में आते हैं। अब देखिए इसके पहले अभी हमने अघोष और सघोष वाला पढ़ाया था, तो उस पर हमने आपको बताया था कि जो तीनों सा हैं वो हमारे अघोष में आते हैं, लेकिन हा वाला घोष यानी सघोष में आता था, ठीक है ना। तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो एक एक्स्ट्रा लिखे गए हैं ये वर्ड, ये भी आ जाते हैं, हालांकि अब इनका यूज बहुत कम होता है। ये जो ये यहाँ बिंदी नीचे होनी चाहिए ना, ये द्विगुण व्यंजन होते हैं ये वाले, ठीक है ना। तो डा वाला जो नीचे एक बिंदी लिखते हैं, गाड़ी, गाड़ी ऐसे लिखा जाता है ना, गाड़ी, तो द्विगुण व्यंजन यूज होता है, बिंदी रखते हैं यहाँ, तो वही वाला है ये। तो ये भी आपका एक तो इसमें आ जाता है कि इसमें अल्प प्राण में, और ये जो ढा के बाद बिंदी के नीचे आता है ये आता है महाप्राण में, ये भी याद रखिएगा। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि फॉरेस्ट गार्ड का जो यूपी ट्रिपल एस सी है एग्जाम कब करवाएगा। इसके लिए काफ़ी लोगों के कमेंट भी आ रहे हैं कि इसका एग्ज़ाम कब होगा। तो देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि 28 तारीख को, ठीक है ना, याद रखिएगा 28 तारीख को बताया जा रहा है कि ट्विटर कैंपेन किया जाएगा। तो इसको अगर आप चाह रहे हैं कि बड़े स्तर पे हो तो आप सभी लोग अपने अपने मित्रों दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, ताकि देखिए पेपर आप लोग नहीं एक्ट अगर होंगे तब तो परीक्षा आप देख ही रहे हैं कि कितना धीमे काम चल रहा है। कोई भी एग्ज़ाम होता है सरकार अपनी तरफ से ज़्यादा वो नहीं दिखाती है कि परीक्षा हो जाए, उसके लिए बहुत लेट लपेट करती है। और एग्ज़ाम के लिए आप देख ही रहे हैं कि रेलवे का, ग्रुप डी का, एनटीपीसी का, इनका भी कुछ पता नहीं चल रहा है। ट्विटर कैंपेन जब किया गया था तब एग्ज़ाम हुआ था, उसके बाद भी किया गया, सरकार ने भी ध्यान नहीं दिया है। और यहाँ पर लेखपाल की देखिए वैकेंसी आने, पेपर नवंबर में बताया गया था होने के लिए, तो वो भी आपका पॉसिबिलिटी नहीं लग रहा कि नवंबर में हो पाएगा। दिसंबर महीने में आपकी प्रस्तावित थी परीक्षा फॉरेस्ट गार्ड की, तो इसका भी कुछ अता पता नहीं चल रहा है। इसमें स्टूडेंट में बहुत ज़्यादा मतलब परेशान है, क्योंकि दिक्कत इसलिए होती है ना कि आप एक डेट बता दीजिए कि कंफर्म बताइए, आप डेट भी नहीं कंफर्म बताते भी हैं तो उसका भी कोई अता पता नहीं रहता है। तो इससे मोरल डाउन होता है, जो पढ़ाई का जो लेवल होता है स्टूडेंट के अंदर वो पीछे नहीं कर पाते, वो पढ़ाई नहीं कर पाते उस हिसाब से। तो इसमें बिल्कुल सरकार को ध्यान देना चाहिए, आयोग को बिल्कुल ध्यान देना चाहिए कि यूपी ट्रिपल एस सी जो है आपका फॉरेस्ट गार्ड है, एग्जाम जल्द से जल्द होना चाहिए। तो इसके लिए सभी लोग ट्विटर कैंपेन में भाग लीजिएगा और 28 तारीख को जितना हो सके ट्वीट करिएगा। उससे क्या होगा कि आपके देखिए एक चीज़ और बता दें, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि क्या इसका जो एग्ज़ाम है यहाँ पर आचार संहिता, देखिए आचार संहिता में फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम से कोई लेना देना नहीं है। फॉरेस्ट गार्ड ऑलरेडी जो वैकेंसी बहुत पहले निकली थी और इसका एग्ज़ाम भी बहुत पहले था, कोरोना से, कोरोना की वजह से डिले हुआ है, तो इसका एग्ज़ाम होगा, आप निश्चिंत रहिए, ये सब चक्कर में मत पड़िए कि आचार संहिता, आचार संहिता भी लग जाएगी ना तो भी आपका फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम संपन्न होगा, क्योंकि पहले से ही एडवर्टाइजमेंट इसका आ चुका है, ठीक है ना। इसके अलावा कोई और सवाल वगैरह हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने दोस्तों धन्यवाद।